अब मैं आपको सिखाऊंगा कि Arabian Shield Insurance आपने किस तरीके से ख़रीदनी है। ये इंश्योरेंस ख़रीदने से पहले आपको ये सब डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगे जो कि स्टेप नंबर वन में मेंशन है। Passport number, visa number, border number, visa expiry date और आपका मोबाइल नंबर Saudi अरब का और कोई भी ईमेल आईडी। ये टू थ्री फोर एंड फाइव ये इंफॉर्मेशन आप अपने अबशर की ऐप से लॉगिन करके वहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद अपना नंबर और ईमेल आईडी तो आपके पास होगी ही, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम Arabian Shield Insurance ख़रीदने के लिए इस लिंक पे क्लिक करेंगे। ये लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आपके लिए कोई भी परेशानी ना हो। इस लिंक पे हम क्लिक करने के बाद इस पेज पे हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे। ये थोड़ा सा ओपन होने में टाइम लेगा। ओपन होने के बाद आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे स्टार्ट now पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे ये हमारे से पासपोर्ट नंबर मांगेगा, तो पासपोर्ट नंबर आपने क्योंकि पहले से ही कॉपी किया हुआ होगा तो वो ये आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और इसी तरह आप यहाँ पे वीज़ा नंबर भी पेस्ट कर देंगे। ये पेस्ट करने के बाद आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे आप I agree पे क्लिक करेंगे। I agree पे क्लिक करके उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपकी सारी डिटेल ओपन हो जाएंगी। उसके बाद आपने इंश्योरेंस का ड्यूरेशन सेलेक्ट करना होगा। अगर आप थर्टी डेज़ के लिए इंश्योरेंस करवाना चाह रहे हैं, यानी कि एक्सटेंड करवाना चाह रहे हैं अपना वीज़ा, तो आप थर्टी डेज़ की इंश्योरेंस बाय कर सकते हैं। अगर आप सिक्सटी डेज़ के लिए वीज़ा एक्सटेंड करवाना चाह रहे हैं तो सिक्सटी डेज़ सेलेक्ट कीजिएगा। और अगर आप थ्री मंथ्स यानी कि नाइन्टी डेज़ के लिए अपना वीज़ा एक्सटेंड करवाना चाह रहे हैं तो आप यहाँ नाइन्टी डेज़ ही सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ मोबाइल नंबर में आपका जो भी मोबाइल नंबर लिखा हुआ होगा उसको आप डिलीट करके अपना Saudi अरब का मोबाइल नंबर एंटर कर देंगे। उसके बाद ईमेल आईडी में आप अपना ईमेल आईडी यानी जो आपका ईमेल आईडी होगा वो आप यहाँ पे ऐड कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे बॉर्डर के बाद expiry date as per Absher, यानी कि आपके अबशर अकाउंट में जो आपके वीज़ा की एक्सपायरी डेट है वो आप यहाँ पे वहाँ से देख के यहाँ पे आप वो सिलेक्ट कर लेंगे। सपोज़ मेरी सेवन है तो मैं यहाँ पे सेवन क्लिक कर दूँगा। उसके बाद इम्पोर्टेंट स्टेप है, अक्सर लोग ये स्टेप भूल जाते हैं। यहाँ से आपने ये जो ग्रीन कलर का लिखा हुआ है डिक्लेरेशन, ये थोड़ा सा यहाँ पे सही नहीं दिख रहा है, लेकिन आपने इस पे क्लिक करना है। डिक्लेरेशन पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये चीज़ ओपन हो जाएगी। आपने जस्ट यहाँ पे आई कन्फर्म पे क्लिक करना है और इसको अपडेट कर देना है। अपडेट करने के बाद आप इसको नीचे आएंगे, नीचे आके आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे।
अब नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके पास कोड समरी आ जाएगी कि ये आपकी इंश्योरेंस 90 डेज़ की है और उसके लिए आपको टोटल 26.38 रियाल पे करने होंगे। तो ये आप इंफॉर्मेशन देख लीजिएगा, करेक्ट होनी चाहिए। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपने जो नंबर दिया होगा उस पर आपको एक ओटीपी रिसीव होगा। वो ओटीपी रिसीव होगा, वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपकी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगी। उसके बाद आप नीचे आएंगे, आई कंफर्म पे क्लिक करेंगे। आई कंफर्म पे क्लिक करने के बाद आप प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आप अपना कार्ड नंबर एंटर करेंगे, उसका एक्सपायरी मंथ और ईयर एंटर करेंगे, सीवीवी कोड ऐड करेंगे और कार्ड होल्डर नेम ऐड करके पे पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे और आपकी पेमेंट कंप्लीट हो जाएगी। और आपने इस पेज को रिफ़्रेश भी नहीं करना, वेट करना है। ये वेट नहीं करेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप यहाँ पे वेट कीजिएगा। वेट करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कि आपकी इंश्योरेंस सक्सेसफुली डन हो गई है। उसके बाद आपको जो आपने ईमेल प्रोवाइड की होगी उसके ऊपर आपको इस इसकी जो आपने इंश्योरेंस पे की है उसकी रसीद भी आ जाएगी और इंश्योरेंस पॉलिसी का डॉक्यूमेंट भी आ जाएगा। वो कभी देर से आता है और कभी जल्दी आ जाता है, तो आपने वेट करना है। जैसे ही आपको वो डॉक्यूमेंट रिसीव होगा तो वो आपने संभाल के रख लेना है। उसको हम पीडीएफ बनाने में यूज़ करेंगे। वो फिर मैं आगे जाके आपको बताऊंगा कि वो आपने कौन सा पेज उस पॉलिसी का यूज़ करना है। तो आपको ईमेल पर इस तरह का एक डॉक्यूमेंट रिसीव हो जाएगा जिसमें आपका पॉलिसी नंबर और सारी डिटेल यहाँ पे मेंशन होगी। तो याद रहे कि कुछ लोगों का ये सवाल होता है कि जो इंश्योरेंस हमने वीज़ा स्टैम्प करवाते वक्त ली थी, क्या वही इंश्योरेंस यहाँ पे यूज़ हो सकती है या नहीं। तो ये बात, इसका जवाब ये है कि वो इंश्योरेंस यहाँ पे यूज़ नहीं होगी। वीज़ा एक्सटेंशन करवाने के लिए आपको यहाँ से इंश्योरेंस लाजमी बाय करनी पड़ेगी, अदरवाइज़ आपकी इंश्योरेंस री सॉरी अदरवाइज़ आपका वीज़ा रिन्यू नहीं होगा।